महत्वपूर्ण क्रिया का जिक्र कर रहे हैं जो आपको योग मार्ग में ऐसा रास्ता देगी, ऐसा मार्ग सुगम करेगी आपका, आप सारे प्रपंच से बच जाएंगे। आपको किसी भी तरह का कोई भी परिश्रम फालतू में नहीं करना होगा, किसी पचड़े में नहीं पड़ना आपको। सिर्फ और सिर्फ आप उस क्रिया को धारण करिए और योग मार्ग में धीरे धीरे करके आपको योग सिद्ध हो जाएगा, योग की सफलता मिल जाएगी। साथियों, जितने भी रोग हैं संसार में, धीरे धीरे करके आपके सभी रोग खत्म हो जाएंगे और आपकी काया जो है वो योगमय हो जाएगी। देखिए, योगी का शरीर, मैंने कई बार आपके सामने कहा, योगी का शरीर ऐसा होना चाहिए कि योगी चले और दुनिया देखे कि कोई पुरुष जा रहा है, कोई स्त्री जा रही है, कोई योगी जा रहा है, ऐसा आपका शरीर हो। समकाय, योगी का शरीर समकाय हो जाता है। आपको दोस्तों, मित्रों, साथियों, आपको समकाय होना है और अपनी जो आत्म कल्याण की जो डगर है, जो आत्म कल्याण का आपका मार्ग है, उस मार्ग को पकड़ के आपको इस संसार से कमल की भांति हो जाना है। जैसे जल के अंदर कमल रहता है, वो जल के अंदर उसकी जड़ें तो हैं, लेकिन वो कमल जड़ से आच्छादित नहीं होता, भीगता नहीं है। प्यारे साथियों, आज मैं आपके सामने उसी एक महान क्रिया का आपके सामने जिक्र करूंगा, जिसके चलते, जिस, जिसको अपना के आप अपने जीवन को योग में बना सकते हैं। आपकी साधना उच्च कोटि की हो सकती है। आप साधना मार्ग में जितने भी आपके विघ्न हैं वो सब खत्म हो सकते हैं अगर आप इस क्रिया को अच्छे से समझते हैं। तो आज मैं आपके सामने उस क्रिया का बखान करूंगा और धीरे धीरे करके आपके शरीर के सभी रोग, चाहे वो आपके पेट के रोग हैं, चाहे वो आपके जनेन्द्रियों के रोग हैं, चाहे वो आपके हृदय के रोग हैं, चाहे वो आपके मस्तिष्क के रोग हैं, वो धीरे धीरे करके सारे रोग आपके खत्म होते जाएंगे अगर आप इस क्रिया का धारण करते हैं तो। साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण क्रिया है, बहुत ही अच्छी क्रिया है। अगर और आप सब जानते भी हैं उसको, ये बात नहीं है कि नहीं जानते, आप सब जानते लेकिन गौर नहीं करते, उसको धारण नहीं करते। खेल ही खेल में, यानी बड़े सरल भाव से आप उसको ग्रहण कर सकते हैं और संसार का जो सर्वोच्च मार्ग है योग, उसको आप धारण कर सकते हैं। प्यारे साथियों, मुझे आशा है कि आप इस क्रिया को ग्रहण करेंगे और योग मार्ग पे चलने की अपनी जो दृढ़ निश्चय है आपके अंदर, आपकी जो भावना है उसको बलवती रखेंगे, उसको ताकतवर रखेंगे और योग मार्ग पे प्रशस्त रहेंगे। अपने हृदय में, जो मैंने आपको कई बार बताया है कि आपके हृदय के अंदर, आपके आपका जो हार्ट है, जो हृदय आकाश है आपका, मैं हृदय आकाश की बात करता हूँ, आपके हृदय आकाश में भगवान शिव माता पार्वती सहित विराजमान हैं। साथियों, कितने सौभाग्यशाली हैं आप कि भगवान शिव माता पार्वती सहित आपके हृदय में विराजमान हैं। मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा सौभाग्यशालिता की बात संसार में किसी और जगह आपको महसूस होती होगी। प्यारे साथियों, मैं जिक्र करूंगा आपको, देखिए योग के अंदर सिद्धम पदम उग्र स्वास्तिकम, चार आसनों का जिक्र पतंजलि योग दर्शन में किया गया है। मैं उसी में से आज एक आसन का जिक्र आपको करूंगा। साथियों, हम आज लेंगे सिद्धासन। सिद्धासन जो है आपका वो आसन है जो आपको योग सिद्ध करता है, जो आपके शरीर के सभी विकारों को खा जाता है। जितने भी आपके शरीर के अंदर विकार हैं उन सबको खा जाता है सिद्धासन। आपके जो हृदय पटल है उसका जो द्वार है, हृदय पटल के द्वार को खोलने का सबसे सरल मार्ग अगर कोई है तो वो सिद्धासन है। साथियों, सिद्धासन को कई नामों से हठ प्रदीपिका में बोला गया है, उसको वज्रासन भी बोला गया है, सिद्धासन भी बोला गया है, योगासन भी बोला गया है और गुप्तासन भी बोला गया है और मुक्तासन भी बोला गया है। कई नाम से सिद्धासन को हठ योग प्रदीप में बुलाया गया है। साथियों, आज मैं आपको आसन की वो विधि बताऊंगा जिसको आप सरलता से धारण कर सकेंगे, जो हमारे बड़े-बड़े सिद्ध, बड़े-बड़े महायोगी, जो हजारों लाखों लाखों वर्षों से, युगों से बैठे हुए हैं एक ही आसन में, उसी आसन में, और वो आज सब कुछ प्राप्त करके ब्रह्ममय हो गए हैं। साथियों, ये जो मार्ग है, मात्र 12 वर्ष में, मात्र 12 वर्ष में कुछ भी, कोई भी आसन करे बगैर, जो मैं आपको मार्ग बताऊंगा, कोई भी आसन करे बगैर, आप कुछ भी आसन मत करिए, कोई रेचक पूरक कुछ मत करिए, किसी चक्र को मत जगाइए, आप सिर्फ और सिर्फ जो विधि आज मैं बताऊं सिद्धासन की, उस विधि से आप करते जाइए। मात्र 12 वर्ष के अंदर आपको योग सिद्ध हो जाएगा, इसमें कोई संशय नहीं है। लेकिन मैंने आप-, आपको पहले भी बोला था कि योग का मार्ग थोड़ा लंबा है, लेकिन सरल है और बहुत सहज भाव से आपके जीवन में आप इस जीवन मृत्यु के चक्कर से छूट सकते हैं और आप इस संसार में अपने आप को मुक्त करके इस संसार से, इस संसार को अपनी भांति चला सकते हैं और इसको भोग सकते हैं। मेरे प्यारे साथियों, सिद्धासन जो सरल रीति है, देखिए सिद्धासन में ही आपका आज मैं बताऊंगा कि सिद्धासन से आपके रेचक पूरक कुंभक कैसे सिद्ध होंगे, तीनों बंध आपके कैसे सिद्ध होंगे और आपकी खेचरी, देखिए जितने भी आसन हैं, सब आसनों में सिद्धासन के बराबर कोई आसन नहीं है। सिद्धासन के बगैर कोई आसन नहीं है। साथियों, महामुद्रा के बगैर जैसी कोई मुद्रा नहीं है। खेचरी के जैसा कोई बल नहीं है। कुंभक के जैसी कोई ताकत नहीं है। साथियों, जो आपको भरण पोषण का, जो वारुणी का जो हमें रास्ता मिलता है, मार्ग मिलता है, तो हमें खेचरी से मिलता है, जो हम वारुणी को ग्रहण करते हैं। साथियों, जो हमारे जो चक्र हैं उनको जगाने का, उनको भेदन का अगर कोई मार्ग मिलता है तो वो हमें महामुद्रा से मिलता है। साथियों, अगर आपको कुंभक साधने का मार्ग अगर कहीं मिलता है तो वो केवल कुंभक से मिलता है। मित्रों, आज मैं आपके सामने वही विधि रखने जा रहा हूं, आप कृपा कर इसे समझें और इसको ग्रहण करें और इसका पालन करें। प्यारे साथियों, देखिए, सबसे पहले हमें क्या करना होता है, ये हमारी जो एडी है, वाम एडी को हम, जो हमारा योनि स्थान है, यानी गुदा मार्ग से थोड़ा सा ऊपर, ये हमारा योनि स्थान है। साथियों, इसको हम अंदर फंसा लेंगे और जो हमारे पैर का अंगूठा है इसको थोड़ा सा ऐसे ऊपर रखेंगे, ऐसे। और ये जो हमारी दाईं एडी है इसको हम अंदर अपने जो हमारा गुप्त अंग है, जो हमारा लिंग है, लिंग के या योनि स्थान के ऊपर, यानी दोनों एडी आपकी ऊपर नीचे ऐसे आ जाए, दोनों एडी आपकी ऐसे ऊपर नीचे हो जाएंगे। ये ऐसे देखिए, यहाँ पे हमने लिया और ये जो हमारा वाम अंग है, वो वाम जो मेरी एडी है, पार्सनी हम इसको बोलते हैं, ये मेरे योनि स्थान में है, यानी गुदा मार्ग के और लिंग के बीच में है। जो बीच का जो चार उंगल का स्थान होता है हमारा, इसको पूरा हमारा ये दब जाता है। और जो हमारी एडी है, जो हमारी दाएं पैर का जो एडी है, ये हमारे गुप्तांग के बिल्कुल ऊपर आ जाती है। साथियों, ये आपने देखा, ये यहाँ पे बिल्कुल बराबर होगी। और ये जो अंगूठे हैं, मेरे पैर के जो पंजे हैं, ये मेरी जो जंघाओं की जो जगह है इसके अंदर ऐसे समाहित हो गए। और ऐसे ही मेरे दूसरे पैर का ये इसमें आ गया है। तो आप इसको देखिए, ये ऐसे यहाँ पे आया हुआ है। मेरा थोड़ा वस्त्र ऐसे हैं तो इसमें आपको थोड़ा सा दिख नहीं रहा है, लेकिन आप समझ जाइए कि ये बिल्कुल इसके अंदर हजम हो जाना चाहिए आपके। ये इसमें जब आप ऐसे आते हैं और यहाँ पे आके आप अपनी कोई भी मुद्रा, चाहे आप वायु मुद्रा में आए, चाहे आप ज्ञान मुद्रा में आए साथियों, और यहाँ पे आपकी कमर बिल्कुल सीधी हो जाएगी। और जो आपकी यहाँ पे आपने क्या करना, मूल बंध आपका स्वतः ही लग जाता है मूल बंध, और श्वास को बिल्कुल जो केवल कुंभक की मैं बात कर रहा हूं, तो इसको जब आपका ये वज्रासन लग गया, ये आसन ऐसा है कि आपकी जो, आपका जो मूलाधार है, मूलाधार के अंदर इससे अग्नि उत्पन्न होती है। इससे आपकी मूलाधार और स्वाधिष्ठान दोनों चक्रों के ऊपर ये काम करता है और यहाँ पे आपको अग्नि उत्पन्न होने लगती है। और धीरे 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 करके आपकी जो शक्ति है, जो आपकी मूलाधार में जो पड़ी हुई शक्ति है, वो धीरे धीरे सहस्रार की ओर यहाँ से जाने लगती है। साथियों, यहाँ पे आपका तीनों बंद लग जाते हैं, आपका मूल बंद, आपका उड़ियान बंद, आपका जलंधर बंद। जब आप इसमें जाते हैं और आप इसमें खेचरी में चले जाएंगे, खेचरी जो मुद्रा है वो ऐसे, खेचरी जो मुद्रा है हमारी जीवा पूरी ऊपर सीधी हो जाती है। जब तक योगी की खेचरी और बजरोली सिद्ध नहीं होती, जब तक योग मार्ग में उसको सफलता नहीं मिलती। साथियों, आपको ये विशेष ध्यान रखना चाहिए कि आप जो हैं अपनी खेचरी मुद्रा पे डेली इसका अभ्यास करें और इन बंधों का अभ्यास करेंगे तो आपको जरूर सफलता मिलेगी। साथियों, कुंभा के बराबर कोई बल नहीं है, खेचरी के जैसी कोई मुद्रा नहीं है। महामुद्रा जो हमारी दसों मुद्रा है, देखिए जो हमारी मैन मैन मुद्रा है वो खेचरी है, महामुद्रा है, और आपकी वज्रोली मुद्रा है, अश्वनी मुद्रा, ये मुद्राएं हैं, इन पर हम आगे भी जिक्र करते रहेंगे। लेकिन आज मैं आपके सामने ये जो रख रहा हूं, ये आपका, चाहे तो आप यहाँ पे ऐसे आ जाइए अपने बिल्कुल आपको अंजलि मुद्रा में आप होंगे, और या फिर आप ऐसे। और यहाँ पे जब आपने पूरा इसको उड़ान, आपको मूल बंद लग गया, फिर आपका उड़ान और आपका फिर खेचरी लगाने के बाद, पहले खेचरी लगाइए और उसके बाद फिर आप जालंधर में आ जाइए। ऐसे ध्यान यहाँ पे आप अपने भ्रू मध्य ले आइए, हृदय आकाश में आपका ध्यान हो, चाहो तो आप सहस्रार में भी ले जा सकते हो, जैसा भी आपको उचित लगे, जैसा भी आपको सुविधा हो। आप, मैं तो देखिए सहस्रार में कहूँगा, आप चाहो तो भ्रू मध्य भी इसका ध्यान कर सकते हो, क्योंकि हृदय आकाश जो आपका और जो आपका जो टंक है, जो छोटा वाला जो टंक है जो लटका रहता है, उसको गौ मांस बोला जाता है योग की भाषा में, तो आपकी जो, जो वारुणी है वो वहीं से आपको प्राप्त होती है। ये इंद्र का भी स्थान बोला गया है और कभी-कभी हृदयाकाश भी इसको इंद्र के स्थान को बोला जाता है। जब आप यहाँ पे उन्मुनि देखिए, इस इसके प्रभाव से आपको जो उन्मुनि जो मुद्रा है आपकी, जो चंद्रकला है, वो आपको धीरे धीरे अपने आप से सिद्ध हो जाती है। कोई परिश्रम करने की आवश्यकता नहीं होती। जो व्यक्ति, जो साधक सिद्धासन का प्रयोग करता है, उसको धारण करता है, उसको कोई भी मुद्रा, कोई भी आसन, कोई भी बंद लगाने की आवश्यकता नहीं होती। स्वतः ही, ये मैंने आपको बताया, इसमें तीनों बंद हमारे लग जाते हैं, तीनों बंद आपके लग जाएंगे। भूख के ऊपर आपकी जो क्षुधा है वो धीरे धीरे आपके नियंत्रण में हो जाएगी। और एक समय, मैं बार बार कहता हूं, एक समय भोजन करा जाए। और मिताहारी जो व्यक्ति, जो व्यक्ति, जो साधक इस सिद्धासन का प्रयोग करते हैं, सिद्धासन को धारण करते हैं, वो मिताहारी हो जाते हैं। यानी कि जो सुपाच्य भोजन है वो उसी में ही उनको रुचि हो जाती है। और वे तले भुने की खटाई आदि, देखिए खटाई तो योगी को बिल्कुल भी नहीं खानी चाहिए। योग से चरचरे तीखे जो पदार्थ हैं वो योगी को बिल्कुल भी नहीं लेने चाहिए। साथियों, आज मैंने आपको वो मुद्रा बताई है जो संसार की सर्वोच्च मुद्रा है। आप धारण करें तो ये सोने पे सुहागा है, ना धारण करें तो जैसे पूजे तो देव, ना पूजे तो पत्थर। गंगा माँ है, गंगा में काफी लोग हैं जो बहुत दूर दूर से स्नान करने जाते हैं, अपने जो उसके जीवन के कष्ट हैं उनका निवारण करने के लिए जाते हैं। और बहुत से लोग वहाँ पे गंगा जी को एक नदी मानते हैं, बहता पानी मानते हैं और उसमें तरह तरह के काम करते हैं। साथियों, आपके लिए वो गंगा माँ है और उनके लिए वो सिर्फ बहता पानी है। सिर्फ अपनी सोच का फर्क है। आप चाहें तो इस सिद्धासन से अपने आप को अमर कर सकते हैं, इस दुखों के जंजाल से, इस भव के सागर से। मैंने भव का सागर किसको बताया आपको? भव का सागर क्या है? आपकी सुषुम्ना, क्योंकि जो सुषुम्ना है आपकी वो लिक्विड से भरी हुई है और उसी में ही आपके जो प्राण बहते हैं और वो इधर से निकलकर सहस्रार पे जाते हैं, उसी को भव से तरना बोलते हैं, उसी को भव से पार बोला जाता है। मेरी नज़र तो ये है, आगे सब के अपने अपने मत है, सबकी अपने अपनी अभिलाषाएं हैं, वो क्या समझते हैं, क्या पाना चाहते हैं। साथियों, इस आसन को करने से आप मिताहारी हो जाएंगे।
नरम भोजन करिए, दुग्ध युक्त भोजन करिए, मिश्री से युक्त भोजन करिए। आप देखेंगे धीरे धीरे करके आपका योग सिद्ध हो जाएगा। साथियों, इस आसन को करने से आपके शरीर के सभी रोग, गुदा से लेकर सहस्रार तक के, यानी गुदा से लेकर आपके मस्तक तक के रोग सब खत्म हो जाते हैं। वायु के ऊपर आप एक दिन विजय प्राप्त कर लेते हैं और ये मुद्रा आपकी फलीभूत जिस दिन होगी आप इस संसार से तर जाएंगे। साथियों, इसका एक रूप और है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। इसका दूसरा रूप जो है ये है कि हमने दोनों एड़ियों को आपस में यहाँ पे रखा ऐसे, और गुदा को ये, ये इसका मुक्त जो आसन है वो ये है। दोनों एड़ियां हमारी ऊपर नीचे होंगी और गुदा का और जो लिंग के बीच का जो भाग है वो हमारे इस पे आएगा, तो इसको हम मुक्त आसन बोलते हैं। इससे आप, ये थोड़ा कठिन बनता है, लेकिन इसको आप करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा लाभ होंगे। इस आसन को करने से आपका ब्रह्मचर्य तुरंत आप साध लेंगे। और मूलाधार जो लोग जागृत करना चाहते हैं, मूलाधार की जागृति इस आसन से बहुत सुलभ हो जाती है, लेकिन इसका धीरे धीरे अभ्यास करें, ये बहुत कठिन आसन है। इसके बाद साथियों आप इसको, ये जो एड़ी है इसको नीचे कर सकते हैं, यानी कि दाईं नीचे और बाईं इसके ऊपर करके आप इस पे आ सकते हैं और फिर से आप इसको ऐसे ले सकते हैं। ये दोनों एड़ियां आपकी ऊपर नीचे होंगी और इनके ऊपर आपका जो, जो मूलाधार का जो क्षेत्र है वो, यानी गुदा जो हमारा योनि स्थान है उस पर हम इसको रख के और सीधा लेते हैं। ये थोड़ा सा कठिन है, लेकिन आप करेंगे तो बहुत सुगमता से हो जाएगा। इसके बाद साथियों फिर एक दूसरा आसन है जो हम इस पे, इसको हम केवल जो इसको मुक्त जो मतलब सभी आसनों से मुक्त की ओर हमें लेके जाता है, तो वो ये है। ये हम इसको, वैसे तो ये थोड़ा थोड़ा पद्मासन के जैसा ही है, क्योंकि पद्मासन जो है वो थोड़ा चढ़ जाता है और ये चढ़ता नहीं है, तो इसलिए इसको ये देखिए, ये इसका तीसरा भाव है, ये इसका तीसरा भाव है। इसको आप ऐसे एक एडी के ऊपर दूसरी एडी आपकी टिकी हुई है, पैर थोड़े से आपके वही इसमें मेरे को वस्त्र की वजह से थोड़ा सा इसमें लगता है कि ये पूरी तरह से नहीं है, लेकिन पैर इसमें हमारे बिल्कुल सीधे इसमें ऐसे अंदर ही ऑब्जॉर्ब हो जाते हैं। तो ये आप इसका ये तीसरा जो इसका भाव है वो आप देख सकते हैं, ये इसका तीसरा भाव है। इसका जो चौथा भाव है साथियों, वो चौथा भाव इसका ये आता है। इसको यहाँ पे लेके और हम इसमें ऐसे चले जाते हैं। तो इसको भी हम सिद्धासन की ही, क्योंकि माता पार्वती ने लाखों लाख वर्ष महादेव की साधना इसी आसन से की है। साथियों, ये मैंने आपको चारों रूप इसके सिद्धासन के बता दिए हैं और आप चाहो तो जो सब, जो भी आपको सुगमता से आप धारण कर सके, ऐसे ही देखिए, बाईं एड़ी और दाईं एड़ी को ऊपर नीचे लेंगे, फिर दोनों एडियो के ऊपर बैठ जाएंगे, फिर दोनों एडियो को लिंग के यानी योनि स्थान के ऊपर आप ले आएंगे। तो इसके चारों मैंने रूप बता दिए हैं आपको। फिर भी आपको समझ ना आए तो दोबारा से आप वीडियो देखिए और आपको जरूर समझ आएगा। साथियों, बहुत उत्तम आसन है, आप इसको करेंगे और इसको, इसके लाभ तभी आपको पता चला। इससे सभी प्रकार की जो भी आपकी साधना की बाधाएं हैं वो खत्म हो जाती है और ये बिल्कुल सरल है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता और ये धीरे धीरे करके आपकी जो, जो शक्ति है वो सूक्ष्मना में प्रवेश करके सहस्रार की ओर चली जाती है। इसी को योग सिद्धि बोला जाता है, इसी को योग सिद्ध कहा गया है। साथियों, इस सिद्धम पदम उग्र स्वास्तिकम चारों आसनों को योग में सबसे जो श्रेष्ठ चार आसन है, चौरासी लाख का वर्णन आता है। फिर भगवान शिव ने चौरासी आसन रखे और चौरासी आसनों में भी चार आसन उन्होंने रखे और चारों आसनों में भी जो सबसे सिद्ध आसन है वो आपका सिद्धासन है। तो इन चारों आसनों में भी जो श्रेष्ठ है वो सिद्धासन है। तो साथियों, आपको क्या करना है, इस आसन का डेली दिन में चार बार, जो साधक हैं वो चार बार, सुबह, दोपहर, शाम और मध्यरात्रि, चार बार इसकी प्रैक्टिस करें। चारों बार कुंभक लेके जाएं, यानी कि आपका जो केवल कुंभक है, आपको श्वास अंदर नहीं भरना, ना बाहर बाह्य कुंभक करना, केवल कुंभक करना, यानी कि श्वास को छोड़ दिया और समान भाव में रह के और आपने बस ऐसे, इसको केवल कुंभक कहते हैं। ना श्वास ले रहे ना छोड़ रहे, खुद से जहां जहां तक रुके खुद से उसको रोके और उसके बाद फिर आप जैसे जैसे आपका सिद्धासन सिद्ध होगा, जैसे जैसे आप इसकी प्रैक्टिस बढ़ाएंगे, ऐसे ऐसे आपका केवल कुंभक हो जाएगा। क्योंकि मैंने कई बार आपके सामने किया, अगर हम बाह्य कुंभक करते हैं तो शरीर श्वास अंदर लेने के लिए छटपटाता है और आंतरिक कुंभक करते हैं तो शरीर श्वास को बाहर फेंकने के लिए छटपटाता है।
लेकिन अगर आप केवल कुंभक करते हैं तो किसी भी तरह से की भी शरीर के अंदर से मूवमेंट नहीं होती और आपके मन का और आपके श्वासों का बहुत गहरा संबंध है। अगर एक रुक जाता है तो दूसरा अपने आप से रुक जाता है। जब आप सिद्धासन में आएंगे तो आपके चारों तरफ से संसार की जो तृष्णाओं में आपका मन भाग रहा है वो वापस आके और आपके हृदय आकाश में स्थिर हो जाएगा और बिल्कुल भी आपका मन इधर उधर भागेगा नहीं। साधना में बहुत ज्यादा मन लगेगा आपका। आप इसको मात्र एक हफ्ता, मात्र एक सप्ताह तक इसको करके देखिए और उसके बाद फिर आप मुझे बताइए कि आपको इसके क्या लाभ हुए। अगर आपको कहीं कोई भी आपके अंदर ऐसा लगता है कि मैं, मेरी संतुष्टि नहीं है तो आप मुझे कमेंट करिए और मैं ज़रूर आपका जवाब दूंगा। कमेंट की बजाय जो लोगों को कई तरह से लोग बूझते हैं, अगर वो चाहें तो भाई मुझे कॉल भी कर सकते हैं। मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में होता है। कई साधक वो कहते हैं फ़ोन करके जी, वो कमेंट में कहते हैं जी अपना नंबर दीजिए। मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में ज़रूर होता है। अगर कोई मेजर आपके सामने प्रॉब्लम है, कोई साधना में प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे कॉल कर सकते हैं आप। और लेकिन कमेंट के माध्यम से पूरी बातें नहीं समझाई जा सकती न, क्योंकि जब तक मैं आपसे बात नहीं करूंगा जब तक मुझे पता नहीं चलेगा आपको समस्या कहाँ पे आ रही है। और कमेंट इतने लंबे नहीं लिखे जाते, नहीं इतना समय हो पाता। आप मुझे उसमें साधना, लेकिन सुबह शाम और दोपहर को आपने कॉल नहीं करनी क्योंकि वो मेरे साधना के समय होते हैं। और आपको मैं जितना भी मेरे से हो सकेगा मैं ज़रूर समय देने की कोशिश करूंगा। लेकिन आप मुझे लंबे, अगर आपको चर्चा करनी है, यानी आपके कोई लंबी समस्या आपके सामने है उसके आपको विचार करना है तो मुझे कॉल कर लीजिए। कमेंट जो है छोटी भी उसके लिए करिए, लेकिन अगर आपको कोई कोई बाधा है उसके निवारण के लिए मुझे कॉल करिए। आशा करता हूं आज आपको ये पसंद आया होगा और।